Hello friends, welcome back to my channel. Today we are going to see day 23 from the Bridge course. It's for standard 6 subject Hindi. Okay, now let us see क्षेत्र भाषा विकास कौशल पठन और लेखन। अध्ययन निष्पत्ति देवनागरी में लिखे शब्दों वाक्यों का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद करते हैं। मतलब जो हिंदी में लिखा है, देवनागरी लिपि में लिखा है, उसका हम अंग्रेजी में अनुवाद करेंगे। ओके, आओ पता करें। यहाँ पे देखो, पढ़ो और अनुलेखन करो। अनुलेखन करो मतलब लिखो। ओके, तो छुक छुक गाड़ी ऐसा नाम दिया है उसका, और हम अभी उसको रीड करने वाले, पढ़ने वाले। रविवार का दिन था, पाठशाला में छुट्टी थी। आसपास के बच्चे इकट्ठे हो गए। वर्ष उनमें सबसे बड़ा था। उसने कहा, चलो छुक छुक गाड़ी खेलते हैं। सभी बच्चे उछल पड़े। वर्ष ने कहा, पहले मैं हाजिरी लूँगा। सभी एक दो तीन बोलो। हाजिरी में एक से चौबीस तक उपस्थित थे। वर्ष बोला, मेरा क्रमांक पच्चीस हुआ। अब मैं सबको संख्या के अनुसार नाम दूंगा। सभी एक पंक्ति में खड़े हो जाओ। उसने निम्न प्रकार से नाम दिए, जैसे एक चैत्र, आठ कार्तिक, पाँच श्रावण, दो वैशाख, सात आश्विन, चार आषाढ़, अठारह आग्नेय, छः भाद्रपद, दस पौष, पंद्रह नैऋत्य, इक्कीस पश्चिम, बाईस उत्तर, तेईस दक्षिण, सत्रह वायव्य, नौ अग्रहायण, बारह फाल्गुन, तीन ज्येष्ठ, सोलह ईशान्य, चौदह आकाश, ग्यारह माघ, तेरह इंद्रधनुष, उन्नीस बादल, चौबीस धरती, बीस पूर्व। वर्ष इंजन बन गया। सभी बच्चे उल्टे क्रम से अपना क्रमांक और नाम बोलते हुए इंजन के पीछे जुड़ते गए। बाद में छह बच्चे और जुड़ गए। इस तरह शुरू हो गया छुक छुक गाड़ी का खेल। तुम सब भी छुक छुक गाड़ी का खेल खेलो। यह खेल गर्मी, वर्षा, सर्दी हर मौसम में खेल सकते हो। तो इस तरह से हमने ये जो छुक छुक गाड़ी का जो पैसेज दिया था तो उसको हमने पढ़ा है। उसके नीचे क्या दिया है देखो, अध्यापक विद्यार्थियों से चित्र का निरीक्षण करवाकर प्रश्न पूछे। तो अभी आपके जो टीचर लोग हैं आपको इसके बारे में ये पिक्चर दिखाकर प्रश्न पूछेंगे। ओके, इसमें लिखने का कुछ भी नहीं है, तो सिर्फ आपको जो प्रश्न पूछे जाएंगे उसके आंसर ओरली देना है, लिखना नहीं है। आओ सक्षम बने। अध्यापक विद्यार्थियों से पाठ का उचित आरोह अवरोह के साथ पठन करवाए। अभी हमने वही किया, पठन किया मतलब रीडिंग किया हमने, कैसे आरोह और अवरोह।
मतलब आवाज़ और मतलब एक एक वर्ड का चढ़ उतार के साथ हमने वो रीड किया है, पढ़ा है। तो आप और एक बार उसको पढ़ सकते हो। आओ अभ्यास करें। चित्र के माध्यम से सप्ताह के दिनों के नाम लिखवाए। अभी यहाँ पे चित्र दिया है, लेकिन वहाँ पे सप्ताह के नाम आपको नहीं मिलेंगे। तो शायद एक ही सप्ताह का नाम, सप्ताह के दिनों का नाम है एक ही रविवार। लेकिन मैंने आपको सप्ताह के दिन जो सात होते हैं उनके नाम मैंने लिखवा दिए हैं। Now let us see answer.
सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। ये भी आपने अच्छे से लिख लेना है नोटबुक में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आओ सृजन करें। अभी इसमें क्या करना है आपको, एक से पच्चीस तक अंक शब्दों में लिखो। मतलब एक दो तीन चार ऐसे पच्चीस तक हमें अंक शब्दों में लिखना है। तो देखते हैं answer.
Now let us read the answer. एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस। तो इस तरह से हमने एक से पच्चीस तक के अंक शब्द में लिखे। ये सब आपने नोटबुक में अच्छे से लिख लेना है।
आफ्टर दैट पूरक साहित्य स्रोत दीक्षा ऐप का प्रयोग करें। तो आपको दीक्षा ऐप की लिंक दी है, तो आप उसको क्लिक करो और उसमें क्या और एग्जाम्पल्स है, क्या अलग-अलग महीनों के नेम से या दिनों के नेम है, वो आप रीड करो, देखो। ओके, तो डियर स्टूडेंट्स, आपको ये मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो चलो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करो, फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब भी करो। Okay, thank you.